नमस्कार दूस्तो आप सभी का होम रेसेपी चानल में स्वागत है आज मैं आपको एक बड़िया चटपटा स्नैक्स बना के दिखाने वाला हूँ जिसे के हम पोह और ब्रेड से बनाएंगे वो भी कम से कम चीजों में तो फिर चले बनना शुरूख करे तो यहाँ पर यह मैंने लगबग एक कब जाड़ा पोहा लिया है अभी इसमें डालेंगे पानी ताकि यह भीग भी जाएंगे और इसे दोने का काम भी हो जाए तो ऐसे हच चलाईए और पोहा को एक से दो मिनिट भीगो कर ले अब इसे निचोड निचोड कर इसमें से पानी निकाल के पोहा को एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसपर करेंगे अभी डालेंगे ब्रेड क्राम्स यह मैंने दो ब्रेड का गर में ही ब्रेड क्राम्स बना के लिया है स्वादा नुसार नमक डालके इसमें बिना पानी डाले इसे मिला लेंगे और इसका डो बनाएंगे यहाँ पर इसे अच्छी तरो मसल मसल के लेना है ताकि डो अच्छे से बनके तयार हो जाए जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारा डो अच्छी तरो बनके तयार है तो आब इसमें डलते हैं बारीक कटा हुआ एक चोटा सा पैच और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची इसके बाट डालेंगे आदा चमच जीरा चौप किया हुआ थोड़ा कड़ी पत्ता दन्या पत्ता डालते है लास्ट में थोड़ी रेड चिली फ्लेक्स डालके इसे मसलते हुए हम इसे मिला लेंगे ये देखिए सबी चीजे अच्छे से मिक्स हुई है तो अभी हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करके एक पार्ट की लुई बना लेंगे और बाद में उसे सरपेस के ऊपर रख कर बेल कर लेंगे दोस्तों हमें इसे पतला नहीं बलकी थोड़ा मोटा ही बेल कर लेना है और इसे बेलते समय इसके किनारे फट भी सकते है तो आप उसके किनारों को दबाते हुए ऐसे बेल कर लीजिए जैसे ही बेल कर हो जाए तब किनारों को काट के इसे square shape दे आप इसके किनारों को हटा के इसे हम दूसरे आटे के साथ बेल कर लेते हैं आप इसे लंबे shape में यानि की strip में काट लेंगे आप चाहे तो दोस्तों इस snacks को किसी और shape में बना सकते हो ये देखिए ऐसे सभी आटे का एक साथ snacks बनाने के बाद इसे deeply fry करके लेंगे तो उसके लिए मैंने इधर तेल को पहले से ही ग्यास पर गरम होने के लिए रखा था तो इस snacks को fry करने के लिए पहले तेल को अच्छे से गरम करके ले और बाद में flame को medium रख कर अच्छी तरो fry करिए आप देख सकते हो कि हमारा snacks अच्छे से fry होने लगा है यानि कि snacks बनके तयार है तो इसे बना के आप आपकी मन पसंद चटनी के साथ या फिर tomato ketchup के साथ खा सकते हो तो आज की snacks की recipe पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share जरूर करे